निकोलो मैकियावेली निकोल दी बर्नार्डो डेई मचियावेली तीन मई 1479 इक्कीस जून 1527 इटली का राजनेक एवन राजनेतिक दार्षनिक संगीतग्य कवी एवन नाटककार था कार्य न करने और पच्चताने से बहतर है कि कार्य करे और पश्चाताब करे जो धोखे से जीता जा सकता है उसे बल से जितने की कोशिश न करे एक बुद्धिमान शासत को इस बात पर भरोसा करना चाहिए कि उसके नियंतरण में क्या है दूसरूं के नियंतरण में नहीं है जो लोग गुलाम बने रहना चाहते हैं, उन्हें मुक्त करने की कोशिश करना उतना ही मुश्किल और खतरनाक है जितना की उन लोगों को गुलाम बनाना जो स्वतंत्र रहना चाहते हैं पुरुष इतने सरल और ततकाल जरूर्तों का पालन करने के लिए इतने इच्छुक है कि एक धोखेबास को अपने धोखे की पीडितों की कभी कमी नहीं होती हर कोई देखता है कि आप क्या दिखाते हैं परन्तु बहुत कम लोग ही अनुभव करते हैं कि आप वास्तव में क्या है खत्रे के बिना कोई भी कुछ भी बड़ा हासिल नहीं कर सकता राजनिती का नैतिक्ता से कोई सबंध नहीं है उद्यमी केवल वे होते हैं जो समझते हैं कि बाधा और अफसर के बीच केवल थोड़ा ही अंतर है और जो दोनों को अपने लाभ में बदलने में सक्षम है एक शासक की बुद्धी का आतलन करने का पहला तरीका यह है कि उसके आसपास के लोगों को देखे समुंद्र के शान्थ होने पर तुफानों की आशंका न करना एक सामान्य गलती है बुद्धी में मुसीबत की प्रकृती को भेद करने और कम बुराई को चुनने का तरीका जानना शामिल है पुरुष एक महत्वा कांख्षा से दूसरे महत्वा कांख्षा की और बढ़ते हैं पहले वे हमले की खिलाफ खुद को सुरक्षित करना चाहते हैं और फिर वे दुसरों पर हमला करते हैं जिनको अपने आप पर भरोसा नहीं है वे लोग नई चीजों पर दिल से विश्वास नहीं करते हैं बुद्धी की निशानी अपने स्वय के अध्यान के बारे में जागरूपता है दिया गया वादा अतीत की एक आवश्शक्ता थी तूटा हुआ शब्द वर्तमान की एक आवश्शक्ता है मैं यथा स्थिती को सनरक्षित करने में दिल्चस्पी नहीं रखता मैं इसे उखार फैंकना चाहता हूँ जो व्यक्ती निरंतर सफलता चाहता है उसे समय के साथ अपने आचर्ण को बदलना चाहिए